आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि मैरिज सर्टिफिकेट यानी कि विवाह प्रमाण पत्र आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। आप अपने मोबाइल फोन से भी आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। आपके पास अगर पंजीकरण संख्या है तो आप उससे कर सकते हैं, नहीं तो आपके पास जो मोबाइल नंबर है जो आपने आवेदन के समय दिया था उससे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैरिज सर्टिफिकेट को, विवाह प्रमाण पत्र को कैसे अप्लाई किया जाता है ऑनलाइन, कंप्लीट प्रोसेस मैंने कल के एक वीडियो में बताया था। वीडियो बहुत बड़ा था, उस वीडियो में ये सारी चीजें भी आपको बताई गई है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लगाने होंगे तब जाके आप मैरिज सर्टिफिकेट बना सकते हैं। इसकी सारी जानकारी आपको उस वीडियो में मिलेगी, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा। इस वीडियो में मैं आपको मैरिज सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। बिना स्किप किए वीडियो को जरूर से देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फिर भी आपका कोई डाउट या कोई सवाल रहता है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।
मैरिज सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने के लिए, विवाह प्रमाण पत्र को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउजर में या फिर आप मोबाइल में भी कर सकते हैं, यही तरीका रहेगा। यहाँ पर आपको लिखना है पहचान, उसके बाद आप इस पोर्टल को ओपन करेंगे। ये वाला पोर्टल आ जाएगा Pehchan dot raj dot N I C dot in. इस पोर्टल को आप ओपन कीजिएगा। ओपन करने के बाद ये पोर्टल कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आप यहाँ से जन्म प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र और विवाह प्रमाण पत्र चारों डाउनलोड कर सकते हैं इसी पोर्टल के माध्यम से। यहाँ पर आपको डाउनलोड सर्टिफिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप इस पे क्लिक करेंगे तो डाउनलोड करने का जो प्रोसेस है वो काफ़ी सिंपल सिंपल है। अगर आपने मैरिज सर्टिफिकेट को रजिस्टर करा दिया है, आपने अप्लाई भी कर दिया ऑनलाइन, सब कुछ कंप्लीट, आपको एक मैसेज मिल गया होगा जिसके अंदर आपको पंजीकरण संख्या मिल गई होगी, तो उसके माध्यम से भी आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। विवाह को यहाँ पर सेलेक्ट करना है क्योंकि हमें मैरिज सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है। उसके बाद पंजीकरण संख्या के अंदर आपको पंजीकरण संख्या डाल देनी है। तो ज़्यादा लोगों को पता नहीं रहती है पंजीकरण संख्या या फिर उनको मैसेज में नहीं मिल पाती है, तो वो आ, क्या कर सकते हैं, वो मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं। वही मोबाइल नंबर जो आवेदन के समय उन्होंने दिया था वो मोबाइल नंबर डाल के भी वो अपना आवेदन यानी सॉरी अपना जो प्रमाण पत्र है वो यहाँ से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, बिल्कुल आसानी से वो अपना प्रमाण पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर हमने पंजीकरण संख्या डाल दी है और ईयर्स डाल देना, साल कौन से साल में बनाया था क्या है, तो वो उस हिसाब से आपको डिटेल डालनी है। बाकी कैप्चर जैसा लिखा हुआ है सेम वैसा ही डालेंगे और खोजे पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए इस नाम से मैरिज सर्टिफिकेट बना हुआ है और उसके लिस्ट में नाम आ गया। यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड मोबाइल ओटीपी का ऑप्शन है, तो ओटीपी पर आप क्लिक करेंगे। लास्ट में आप तीन संख्या देख सकते हैं मोबाइल की, इस नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, ओके पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर उस ओटीपी को डाल के डाउनलोड सर्टिफिकेट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर उस ओटीपी को आपको डाल देना है, जो ओटीपी आपके टेक्स्ट मैसेज में जाएगा और वो ओटीपी आपने जो मोबाइल नंबर जो दिया था ना आवेदन के समय, उसी मोबाइल नंबर पर ये ओटीपी सेंड किया जाएगा।
वो ओटीपी आप यहाँ पर डाल के डाउनलोड सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे तो आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाएगा। और आप चाहें तो mobile नंबर से भी उसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। अभी मैं ओटीपी डाल के डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद डाउनलोड सर्टिफिकेट पे आपको जैसे क्लिक करेंगे तो आपकी पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगी, जो कि हमारी एक बार में जब हम डाउनलोड करेंगे वो सही से फाइल डाउनलोड नहीं होगी, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फिर से मैं पंजीकरण संख्या को यहाँ पर कॉपी करके इसको एक बार जो है डैशबोर्ड को आपको रिफ्रेश कर देना है और रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पर विवाह को मैं सेलेक्ट करूंगा, डिटेल डालूंगा फिर से। उसके बाद यहाँ पर ये कैप्चर फिर से आपको डालना है। फर्स्ट बार जो आपका पीडीएफ डाउनलोड होगा वह आपका सर्टिफिकेट नहीं होगा। खोजिए पे मैं क्लिक करूंगा, फिर से ओटीपी पर मैं सेंड करूंगा और अभी ओटीपी जो आएगा, अब जो आप ओटीपी डालेंगे, अभी जो आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड होगा वह आपका सही सर्टिफिकेट डाउनलोड होगा, मैरिज सर्टिफिकेट, जिसे आप प्रिंट आउट करके आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हमने रिटर्न ओटीपी भेजा है क्योंकि अभी फर्स्ट बार में जो डाउनलोड हुआ था वो ये वाली फाइल हुई थी जो हमारे किसी भी काम की नहीं, इस टाइप से हुई थी, जो कि अभी हम जो कर रहे थे ना, जो डैशबोर्ड था यहाँ पर ये वाला फाइल यहाँ पर देखिए डाउनलोड हुआ जो कि हमारे किसी काम का नहीं। जो सेकंड अभी जो हमारे वापस ओटीपी हम सेंड करेंगे, तो अगर आप मृत्यु प्रमाण पत्र भी डाउनलोड करेंगे, मैरिज सर्टिफिकेट भी डाउनलोड करेंगे, विवाह प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र कोई भी डाउनलोड करेंगे, उसमें भी ये सेम प्रोसेस ही रहता है। एक बार ओटीपी डालने पर सही तरीके से डॉक्यूमेंट डाउनलोड नहीं होगा। अभी हमने फिर से डाला, डाउनलोड पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे सो फाइनली आपका पीडीएफ यहाँ पर सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाएगा। हम इसको ओपन करके आपको दिखाना चाहते हैं, ये हमारा मैरिज सर्टिफिकेट बिल्कुल कंप्लीट बन चुका है, जो कि यहाँ पर आ चुका है और ये यहाँ पर वेरीफाइड भी आ रहा है। अगर ये वेरीफाइड नहीं तो आप इसे ऑनलाइन वेरीफाई कर सकते हैं, इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखा है। तो काफी आसान तरीके से हमने आपको ये बता दिया कि आप मैरिज सर्टिफिकेट को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और हमने पंजीकरण संख्या से आपको डाउनलोड करना सिखाया है। आप mobile नंबर पर क्लिक करके वो mobile नंबर भी डाल सकते हैं जो आपने आवेदन के समय दिया था, तो वहां पर भी आपका जो आवेदन है वो यहाँ पर आ जाएगा। वो भी मैं आपको एक बार सर्च करके दिखा देता हूँ ताकि आपको पता चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम इस कैप्चर कोड को फिलअप करेंगे जैसा लिखा हुआ है। उसके बाद जैसा कैप्चर सॉरी लिखा हुआ है वैसा ही डालेंगे, गलत नहीं डाला है। खोजे पे हम क्लिक करेंगे, इनवैलिड ओटीपी का ऑप्शन आ रहा है। हम सबसे पहले इसको रिफ्रेश कर देते हैं पोर्टल को, विवाह को सेलेक्ट करेंगे, mobile नंबर वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, वह mobile नंबर डालेंगे जो हमने आवेदन के समय दिया था। जैसे हमारे पास पंजीकरण संख्या नहीं है तो उसके बाद भी हम उसे डाउनलोड कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। तो यहाँ पर हमने उस mobile नंबर को सक्सेसफुली डाल दिया है। उसके बाद ये जैसा कैप्चर लिखा हुआ है वैसा आप फिलअप करेंगे।
ओके, खोजे पे आप क्लिक करेंगे तो ये आवेदन आ जाएगा और आप उसी तरीके से इसे भी आप मैरिज सर्टिफिकेट को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आई होगी। अच्छे लगे तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद। और बाकी मैरिज सर्टिफिकेट को कैसे बनाया जाता है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट उसमें लगते हैं, कल हमने इसके बारे में कंप्लीट वीडियो बना के अपने चैनल पर डाल रखी है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। बहुत ही हेल्पफुल रहेगी वीडियो, फालतू कहीं आपको जाने की जरूरत नहीं रहेगी। क्या-क्या डॉक्यूमेंट है सारी जानकारी उसमें आपको दी गई है।